महीं चन्नीगर में हर्याना विधान सभा के अध्यक्ष ग्यांचंद गुपता से जनता टीवी ने खास बातचीत की है इस दोरा नोंने कहा कि हर्याना विधान सभा का नए भवन बनाने का प्रयास शुरू किया है आज की जरूरत और आगामे प्रसितियों के मद्दे नजर विधान सभा के नए भवन की बेहत जरूरत है हरियाना में परिशिमन के मदेनेजर हरियाना विधानसबा के अध्यक्स ग्यांचन गुपता ने एक पहल की एक कदम बढ़ाया कि हरियाना विधानसबा के लिए नए भावन की जरूरत है और इशी के चलते विधानसबा के अदेक्स ग्यांचन गुपता ने बीते दिनों हर्याना के मुख्य मंत्री मनहोर लाल को इसको लेकर एक पतर लिखा था स्पीकर का पातर मिलने के बाद हर्याना के मुख्य मंतरी मनहोर लाल ने अब केंदरी ग्रय मंतरी अवित साह को पातर लिखा है मसले में दिखिए पामन जी जैसा के आपको जानकारी है आज की परिस्थिती में और जो आने वाली परिस्थिती है उन दोनों को मद्दे नजर रखते हुए हर्याना विधान सभा का जो भावन है उसका आदनों की करण और उसका एक्सपेंशन वो बहुत जरूरी है आज की परिस्थिती में विधान भावन जो हमारा है उसमें नबे विधायकों की बैठने की विवस्ता है और अगर हमारे पास दो या तीन विधायक और आ जाएं तो उनको बिठाने की विवस्ता हमारे वहां हो नहीं सकती और इसके लावाद जो हमारी विधान सबा की कमेटियां हैं उनके बैठने के लिए कोई स्थान नहीं है उनके चेर्मेन के लिए कोई कमरा नहीं है इवन जो हमारे मंतरी जब हमारा विधान सबा सत्र होता है उनके बैठने के लिए भी कोई वहां पर स्थान उप्रबद नह लीडर आफ दी अपोशन उनको हमने एक कैबिन के अंदर टेंपरिरी कैबिन के अंदर बना करके उनको एक कमरा दिया हुआ है इस प्रकार की प्रस्थिती में आज विधानसवा कारे कर रही है और इसके साथ साथ अब दिखिए पत्रकार दीरगा है जब लगबग पचास पच्पन वरिश पहले जब ये विधानसवा भवन बना था उस समय समाचार पत्र दस या पंदरा समाचार पत्र थे आज शैंकडों की स्रंख्या में समाचार पत्र छपने लगे है और उसके इलावा जो electronic media है और social media है ये जिस परकार से पिछले 15 साल के अंदर 20 साल के अंदर आया है इस विवास्था को भी हमने सुधारना है और इसके लावला हम विदान-सौभा का ये विदान-सौभा बनाने के लिए प्रियास रस्ते हैं और विदानसवा का डिजिलाईशन का काम हम ने शुरू किया हैं उसको बनाने के लिए उसका ट्रिनिंग सेंटर बनाने के लिए हमारे पास जगः उपलफ नहीं हैं और हम अपने यह नहीं नहीं किया कि जो हमारे विधायकों के होस्टल्स हैं, जो फलैट्स हैं, उन फलैट्स के अंदर यह ट्रीनिंग की विवस्था की जाए, वहां पर यह कारेलस थापिद किया है, तो इन स्थारी परिस्थितियों को मद्दे नज रखते हैं, और आगामी 2026 में जब दुबारा परिसीमन होने वाला है आज की जो जानकारी या खबरें अखबारों के अंदर भी आ रही है जो एक्सपर्ट्स की राय है कम से कम 30 या 35 विधायक जो है वो और बढ़ने वाले है जनसंख्या को देखते हुए जिस परकार से पिछले 20 साल के अंदर हर्याना में जनसंख्या बढ़ी है और उसके मताबक उस समय 215 या 120 विधायक होंगे तो उस स्थिती को ध्यान में लगते हुए मुझे लगता है कि हमें अभी प्रियाप्त समय है और इस समय के अंदर अपना एक विधान सवा भवन जो चंडीगड में स्थित हो और इसी विधान सवा भवन के बिलकुल नजदीक हो वो विधान सवा भवन यहां पर बनना चाहिए तो इसी को लेकर के मैंने एक पत्र आदनीय मुख्यमंत्री श्री मनौला जी को लिखा था और दूसरा पत्र मैंने आदनीय अमिशा जी को जो हमारे ग्रह मंत्री हैं उनको भी वेजा था और आज मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे मुक्हिमंत्री आदनिय मनुला जी ने जो राय मेंने विक्त की थी उस राय को सही मानते हुए उन्होंने भी अपनी तरफ से एक पत्र आदनिय अमिशा जी को लिखा है और उनसे उन्होंने कहा है कि ये जो विशह है इसके उपर गंभीरता से विचार किया जाना चाहिए और एक नई विधान सभा कम से कम दस एकर जमीन के उपर यहां चंडिगड के अंदर बननी चाहिए आपने भी पतर लिखा था किंद्रे ग्रह मंत्री अमिशा को और अब मुख्य मंत्री ने भी आपने उनको जो पतर लिखा था उसका रेफरेंस देते वे आपकी जो आपने राय व्यक्त की थी उसको आगे बढ़ाया है आने वाले दिनों में केंद्रे ग्रेमंत्री अमित सहां से आप मिलने का प्रयास करेंगे क्या या साथ ही मुख्यमंत्री और आप दोनों मिलकर प्रयास करेंगे क्या आपने त्यारी किया इस मामले में बागी अगर समय मैंने मुख्यमंत्री जी से भी निविदन किया है अगर कठा मिलने का समय मिले तो बहुत अच्छा है मैंने भी खुद भी अधनी ग्रेमंत्री जी को पत्र लिख करके इस विशे में और एक दो विशे जो और हैं जो पहले से पैंडिंग चल रहे हैं चाहे वो हमारा तेरह प्रतिस्वस्तान पंजाब विदानस्वा के पास है या पंजाब यूनिवर्स्टी में हर्याना का जो हिस्सा है उस मामले को लेकर के भी मैंने आदनिया ग्रेमंत्री जी को पत्र लिखा था तो इन सभी विश्यों पर चर्चा करने के लिए मैंने ग्रेमंत्री जी से समय मांगा है और मुझे आशा है कि अगले कुछ दिनों के अंदर समय मिल जाएगा तो ये सारी चीजें और इस विधान सवा भवन की जरूरत क्यों है वो हम बैठ करके उसके उपर विस्तित रूप से चर्चा कर सके सर आपने जो है वो ये बात की कि परीशिमन के मदेनेजर और मुझूदा प्रिस्तितियों में भी जो है वो भवन का जो आपके पास जो जरूरत है उसके मताबिक उतना भवन आपके पास नहीं है ऐसे में जो आपने डिजिटलाइजेशन का फैसला किया था सर उसको भी आगे जो बजट सत्र है उस बजट सत्र तक हमारा ये प्रियास रहेगा कि जो हमारा ई विधान सबा का जो हमने एक प्रारूप तियार किया है ई विधान सबा की और कदम बढ़ाया है वो हमारी विधान सबा ई विधान सबा बने और पेपरलेस विधान सबा बने ये हमारी प्रात जब बनेगा यह सारा जो सामान है यह वहाँ पर शिफ्ट किया जा सकता है लेकिन हम उस भवन के खातर यह जो डिजिटलाइशन और कंप्यूटराइशन का काम है इसको नहीं रोकेंगे जो यह नया भवन आपने बनाने की बात की है शुरुआत की है कदम बढ़ाए है इस पूरे मामले में चंडिगड में ही आपने हलांकि जगह की मांग की है लेकिन जब ऐसी चर्चाएं कि चंडिगड के उपर अपना हक नहीं छोड़ना चाहिए अगर चंडिगड में ही जगह मिलती है फिर विचार किया जाए अगर चंडिगड से बाहर पंचकुला में आने जगह पर कोई बात आप भी चाहते हैं कि चंडिगड में इसी बहुन के साथ ही जगह मिले बिलकुल देखिए ये हमारी सबसे पहली शर्त है कि जो स्थान उपलब्द हो वो चंडिगड में ह पंचकुला या किसी और जिला के अंदर कोई सवाल ही पैदा नहीं होता चंडिगड के अंदर उप्युक्त स्थान कोई मिले तब ही हम उसके उपर विधान सवा भावन जो है बनाने की और आगे बढ़ेंगे अब उमीद करें कि जो आज की मौझदा प्रिष्थिति और आगे की प्रिष्थितियों के मद्ने जर आपने ये शुरुआत की है कदम बढ़ाया लेकिन इसके साथ सथ सर जो पंजाब के पास हरियाना का हिस्सा एक तोर पर कबजे के तोर पर है उसमें भी आपने पंजाब एक प्रकिरिया शुरू हुई है जरूर उस प्रकिरिया का सही एक अंत होगा क्योंके जो हमने प्रकिरिया शुरू की थी उसके कुछ कुछ परिनाम आने शुरू हुए हैं अभी कुछ दिन पहले जो चंडीगर पशासन है उनके अधिकारियों की तरफ से एक पत्र आया था और जिसमें उन्हों ने लिखा था कि हमारे पास उस समय का कोई record अपलवद नहीं है जिस समय चन्डीगड़ का ना इसका पंजाब और हर्याना का भी भाजन हुआ था लेकिन खुशकिसम्ती की बात यह है कि हमारे पास वो पीॉरे का पूरा record अपलवद है और हमने वो पूरा रिकॉर्ड चंडीगर पशासन को भी और आदनीय महामजी को दोनों को अलग लग से उनके पास भेज दिया है मुझी लगता है कि उसके उपर वो जरूर जो वहां की प्रोसीडिंग्स हैं जो वहां के निरने हैं उन निरने को देख करके आगे को निरने करेंगे हमारे साथ हर्याना विधान सबा के अदेक्स ग्यांचन गुपता थे जिनोंने का आए कि मौझुदा परिष्टिति की बात करें या आगामी जो परिष्टिति बनेगी और विधान सबा का जो आगामी बजट सत्र होगा तब तक ये ये विधान सबा सामने आए और इस पे काम हो इसको लेकर काम चल रहा है और परियास है कि इसको पूरा कर लिया जाएगा वीडियो जानलिस्ट विजेंडर सिंग के साथ पवन सिवर जन्नता टीवी चंडिगन